ये हैं गौतम भाई जिन्होंने Azmagarh Railway Station से जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 500 से ज़्यादा रेलवे स्टेशनों का अमृत भारत योजना के अंतर्गत वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा शिलान्यास कर रहे थे, उस समय इस वीडियो को गौतम भाई ने बनाकर हमें भेजा था। ये है स्टेशन के सर्कुलेटिंग एरिया का नज़ारा। बाहर देख सकते हैं काफ़ी पुलिस फोर्स तैनात है। लगभग हज़ार के करीब में यहाँ पर तैनाती की गई थी, जिसमें आरपीएफ, जीआरपी वाले भी थे। देख सकते हैं यहाँ पर हज़ार लोगों के बैठने की व्यवस्था थी। बाकी लगभग सौ से ज़्यादा जो आपके आरपीएफ और जीआरपी वाले थे उनको लगाया गया था सुरक्षा के लिए। तो थोड़ा सा गलत बोल गया था। तो ये जो सर्कुलेटिंग एरिया है इसका भी कायाकल्प किया जाएगा। देश भर के लगभग 500 से ज़्यादा रेलवे स्टेशनों का जो शिलान्यास है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया। ये है Azmagarh Railway Station का प्लेटफॉर्म नंबर एक। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी कुछ बदलाव किए जाएँगे, पूरी डिटेल से हम आप लोगों को जानकारी देंगे। तो आपका जो सर्कुलेटिंग एरिया था वो लगभग पाँच दशमलव चार करोड़ से उसका सौंदर्यीकरण किया जाएगा, जिसमें पानी के निकास की व्यवस्था और अप्रोच रोड और बहुत कुछ वहाँ पर जो काम होने हैं सौंदर्यीकरण के लिए वो सब किए जाएँगे। इसके अलावा आठ दशमलव दो चार करोड़ के लिए जो स्टेशन का जो भवन है उसको सुधारा जाएगा। तो बहुत रकम होती है सवा आठ करोड़ रुपए स्टेशन के भवन के लिए, तो उसको भी सुधारा जाएगा, बहुत अच्छा बनाया जाएगा। चार दशमलव सात करोड़ रुपए फुट ओवर ब्रिज के लिए, जो काफ़ी चौड़ा बनाया जाएगा इस दिशा में नया फुट ओवर ब्रिज। चार दशमलव आठ छः करोड़ से जो आपका प्लेटफॉर्म के उच्चीकरण यानी कि जो हाई लेवल के प्लेटफॉर्म्स हैं वो बनाए जाएँगे, इनको ऊँचा किया जाएगा। डेढ़ करोड़ से वेटिंग रूम का कायाकल्प किया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक बड़ी स्क्रीन पर नरेंद्र मोदी जी द्वारा संबोधन किया जा रहा है, जो 500 से ज़्यादा रेलवे स्टेशनों का कायाकल्प किया जाएगा अमृत भारत योजना के अंतर्गत। उसका ये लिए यहाँ पर बड़ी स्क्रीन पर देख सकते हैं लोग इकट्ठा हैं और नरेंद्र मोदी जी को देख रहे हैं। इसके अलावा जो तिरानवे लाख हैं वो ट्रेन डिस्प्ले बोर्ड में खर्च किए जाएँगे, डिजिटल क्लॉक भी लगाई जाएगी, दो करोड़ से लिफ्ट लगाए जाएँगे, एक्सकेलेटर लगाए जाएँगे, 25 लाख से पे एंड यूज़ टॉयलेट का इस्तेमाल किया जाएगा, उसको बनवाया जाएगा, 15 लाख से और जो सौंदर्यीकरण वाले कार्य हैं वो किए जाएँगे। तो ये सारे कार्य साढ़े सत्ताईस करोड़ की लागत से किए जाएँगे। और मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है अमृत भारत योजना के अंतर्गत कैसे आप लोग अपने स्टेशन का सुझाव दे सकते हैं।
वो आप लोग हाल ही के वीडियो में देख लीजिएगा। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।